हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C11 और C12 के लॉक स्क्रीन सेटअप के बारे में। हम आप लोगों को बताने वाले कि आप लोग फिंगरप्रिंट लॉक किस टाइप सेट करेंगे और फेस लॉक किस टाइप से सेट करेंगे। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। उससे पहले आप लोगों ने अगर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल का आइकन को दबाना भी ना भूलिएगा। सो इसके लिए सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करिए। जैसे आप लोग सेटिंग ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन मिलता है फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड का। सिंपली इस पर क्लिक कर देना है हमें। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे बायोमेट्रिक में हमें फर्स्ट में ऑप्शन मिलता है फिंगरप्रिंट का, सेकंड में ऑप्शन मिलता है हमें एड फेस का। हमने ऑलरेडी अपने फ़ोन में जो है फिंगरप्रिंट को ऐड कर लिया, इसकी वजह से हमारे फ़ोन में सिर्फ फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आ रहा है। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम इंटर करेंगे सेटिंग में तो हमें जैसा एट फेस का ऑप्शन आ रहा है उसी टाइप का एट फिंगरप्रिंट का भी ऑप्शन आ जाएगा। तो जो आप लोग को बेटर लगे वो लॉक आप लोग यूज़ कर सकते हो। मैं तो आप लोग को दोनों ही लॉक सेटअप करके बताने वाला हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करें फिंगरप्रिंट के लिए, फिंगरप्रिंट पे क्लिक कर देना है हमें। और फर्स्ट टाइम अगर हम लोग इंटर करते सेटिंग में तो हमें यहाँ पे पासवर्ड अपना इंटर करना पड़ता है, पासकोड में नंबर वाला। और जो भी पासकोड हम इंटर करते हैं कृपया उसको नोट करके रख लीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग भूले तो प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है ना। ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ प्रॉब्लम हो जाती है कि भाई हमें पासवर्ड याद नहीं है, अब हम क्या करें। तो उसमें क्या होता है कि उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए काफ़ी ज़्यादा तामझाम करना पड़ता है। तो आप लोग जो भी पासवर्ड क्रिएट करिए कृपया उसको नोट करके रख लीजिएगा, भूलने वाली प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे हमने अपना पासवर्ड डाल दिया। सेकेंड ऑप्शन जो रहता है इस टाइप का ओपन हो जाता है। हमने ऑलरेडी दो फिंगर यहाँ पे ऐड करके रख दिया है। दो फिंगरप्रिंट हमने इसलिए ऐड किया है क्योंकि यहाँ पे हमें क्विक रिस्पॉन्स मिलता है और काफ़ी बेटर तरीके से जो है फिंगरप्रिंट यहाँ पे वर्क करता है, इसलिए मैंने दो फिंगर ऐड किया। अगर मैं तीन करूँ तो भी बेटर है, चार करूँ तो भी बेटर है, ठीक है ना। तो आप लोग अपने हिसाब से इसको ऐड कर सकते हैं। ऐड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करना है हमें और यहाँ पे अपना फिंगर जो है ऐड कर देना है और यूज़ फिंगरप्रिंट फॉर पे क्लिक करिए। और कहाँ कहाँ आप लोग इसको यूज़ करना चाहते हो वो टिक कर सकते हैं आप लोग, जैसे कि स्क्रीन अनलॉक हो गया, ऐप लॉक हो गया, प्राइवेट सेव हो गया। डिपेंड करता है आप लोग इसको कहाँ कहाँ यूज़ करना चाहते हैं। और नीचे हमें फिंगरप्रिंट की कस्टमाइजेशन से रिलेटेड सेटिंग्स देखने को मिल जाती है। उसके जस्ट नीचे ऑप्शन आता है हमारा एट फेस का। एट फेस पे हमें क्लिक करना है। लगभग सेम हमें यहाँ पे वही पासकोड क्रिएट कर देना है। पासकोड क्रिएट करने के बाद यहाँ पे जो है हमें अपना फेस इनरोल कर देना है। यहाँ पे आप लोग को हो सकता है अभी स्क्रीन रिकॉर्डर में देखने को ना मिले, मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि ये जो प्राइवेसी से रिलेटेड जो सेट फीचर रहते हैं ये जो है हमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग में देखने को नहीं मिलता है। मतलब कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जैसे हम इसको ओपन करते पूरा ब्लैक ब्लैक यहाँ पे हो जाता है, ठीक है ना।
तो जैसा हमने फिंगरप्रिंट में आप लोगों को बताया, लगभग सेम आप लोग को एड फेस पे क्लिक करके अपना फेस इनरोल करना है, यूज़ फेस लॉक फोर पे क्लिक करना है, प्राइवेट सेफ स्क्रीन अनलॉक या फिर आप लोग उसको ऐप लॉक पे भी यूज़ कर सकते हैं। डिपेंड करता है आप लोग कौन सा लॉक यूज़ करना चाहते हैं। और मैं तो वैसे बेसिकली बताऊं तो मैं फिंगरप्रिंट लॉक ही यूज़ करता हूं ज़्यादातर केसेस में। एंड आप लोग को कौन सा लॉक बेटर लगता है, कौन सा लॉक आप लोग यूज़ करते हैं, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। Jai Mata Di.